दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल अभी लंबा जील में रहेंगे अदालत में केजरिवाल की न्याई खिरासत 23 अप्रेल तक बढ़ा दी है जिसके बाद ये सवाल उठने लगे थे कि अगर केजरिवाल जेल में रहेंगे तो सरकार कैसे चलेगी क्या गुस्तीफा देंगे दिल्ली में कोई और मुख्य मंत्री बनेगा या फिर दिल्ली में राश्पती शाषन लगेगा लेकिन अब इन सवालों पर रोक लग गई क्योंकि केजरिवाल सरकार कैसे चलेगी ये पता चल गया है पंजाब के मुख्य मंत्री भगवन्तमान और राजसबासांसाठ डॉक्टर संदीपाठक ने केजरिवाल से जेल में मुलाकात की और बताया कि केजरिवाल ही मुख्य मंत्री बने रहेंगे और अब दिल्ली की सरकार जेल से ही चलेगी ये पक्का हो गया है संधी पाठक ने आगे बताय कि CM केजरिवाल ने जेल से ही विधायकों को 24 गंटे जनता के बीच रहने के लिए और उनकी तकलीवों को दूर करने का संदेश दिया है केजरिवाल ने जेल से ही सरकार चलाने का आदेश दिया अगले हफते से मंत्रियों के साथ कारियों की समीशा की बैठक भी करेंगे वो जेल में हर हफते दो-दो मंत्री सीम केजरिवाल से मुलाकात करेंगे सभी मंत्री उनको अपने विभाववा लेखा जोखा देंगे और उसी हिसाब से अर्विन केजरिवाल आगे के दिशान हिर देश देंगे जिसका पालन किया जाएगा राजसभा सांसत पाथक ने जेल में मंत्रियों के साथ बैठे को लेकर कहा कि जो भी कानूनी प्रक्रिया होगी उसी के तहर से सारे काम किये जाएंगे इसके रावा पाठक का कहना है कि दिली के बेटे अर्विन केजरिवाल को अपनी नहीं बलकी जंता की चिंता है वो इस मुलाकार के दोरन केजरिवाल ने उनसे कहा था मेरी चिंता मत करो मैं संघर्ष के लिए तयार हूँ हमें न्याय पालिका पर पूरा भरोसा है हम सच्चाई और इमानदारी से लोकतंत्र बचाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं अंत में जीत सकते की होगी आपको बता दे कि आज यानि 15 अपरेल को अर्विन केजरिवाल की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई हुई है सुप्रीम कोर्ट ने उनकी याचिका पर 24 अपरेल तक ED से जवाब मांगा है कोट ने काये कि मामले की अगली सुनवाई 29 अपरेल को शुरू होगी उसी हफते में की जाएगी उससे पहले सुनवाई करना इस मामले में सुप्रिम कोट के लिए संभव नहीं है इससे पहले दिल्ली हाई कोट ने अर्विन केजरीवाल को रहात देने से इंकार कर दिया था अर्विन केजरीवाल की गरफतार इसे तुटी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे है विपी लाइव मेरा नाम है आयूश धन्यवाद